अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken korma banane ki recipe. जो लोग बिगिनर्स हैं उनके लिए काफ़ी आसान रेसिपी रहेगी और काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो आपने मेज़रमेंट का ध्यान रखते हुए इस रेसिपी को बनानी है। तो यहाँ पर डेढ़ के जी चिकन था, तो उसके लिए हमने जो प्याज थी वो सात मीडियम साइज़ के जो अनियंस थी हमने ली थी। तो सबसे पहले हमें जो अनियन का पेस्ट तैयार कर लेना है। तो आपने इसका पेस्ट बनाकर तैयार करना है। अब यहाँ पर हमने कढ़ाई में ऑयल को गर्म करने के लिए रखना है। तो जो चार बड़े सर्विंग स्पून होते हैं उतना हमें ऑयल चाहिए और हाफ़ टी स्पून के बराबर हमने इसमें हरी इलायची का पाउडर जो है वो क्रश करके डाल देना है। तो यहाँ पर इससे korma में काफ़ी अच्छा जो है वो फ्लेवर रिलीज़ होता है। तो आपने हरी इलायची का जो पाउडर है उसे डालना है। इसके बाद हमारा ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद हमने इसमें प्याज ऐड करनी है और इसे अच्छे तरीके से फ्राई होने देना है। आठ से दस मिनट लगते हैं प्याज को जो है वो ब्राउन होने तक फ्राई होने में। तो आपने आठ से दस मिनट मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। और यहाँ पर डेढ़ के जी चिकन है और बाकी के जो इंग्रेडिएंट है उसमें लिया है हमने फाइव टेबल स्पून फुल भरकर दही, फोर टेबल स्पून ऊपर तक भरकर जिंजर गार्लिक का पेस्ट, थ्री टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टेबल स्पून लिया है धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून लिया है हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट लेना है। थोड़ा सा नारियल ले लेंगे, वन टेबल स्पून लेना है हमें खसखस और आठ से दस हमने काजू लेनी है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट हैं जो इसमें जाएंगे। तो यहाँ पर जो है आठ से दस मिनट के बाद में हमने जिंजर गार्लिक के पेस्ट को ऐड करना है और इसे भी हमने चार से पाँच मिनट भून लेना है। तो चार से पाँच मिनट हो जाने के बाद पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। लाल मिर्च जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और थोड़ा सा पानी ऐड कर दे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो जले ना। और फिर हमने इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे तरीके से भून लेना है ताकि जो मसालों की कच्ची स्मेल है वो ख़त्म हो जाए और हमारा जो मसाला है वो अच्छे तरीके से कुक हो सके। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से इसे पानी डालते हुए भून लें। आठ से दस मिनट लगेगी इसे भूनने में। तो आपने इसे अच्छे तरीके से मीडियम फ्लेम पर भून लेना है और जब ऑयल सरफेस पर आ जाए तो हमारा मसाला जो है वो भुन गया है। इसके बाद हमने इसमें ऐड कर देना है दही और हमें तब तक इसे भुनना है जब तक दही का जो पानी है वो ड्राई ना हो जाए। तो मीडियम फ्लेम पर आप इसे भूनते रहें। चार से पाँच मिनट में जो दही का पानी है वो बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। काफ़ी आसान सी रेसिपी, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पर जो दही का पानी है वो भी अच्छे तरीके से ड्राई हो गया था। इस स्टेज पर आपने इसमें चिकन ऐड करना है। तो यहाँ पर चिकन ऐड कर दें। पूरा चिकन हमने ऐड कर दिया है। इसके बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे तरीके से आप इसे मिक्स कर लें ताकि जो चिकन में मसाले हैं वो अच्छे से लग जाए। और इसके बाद में गैस की फ्लेम को मीडियम कर दें और इसे कवर करके रख दें। तो दस मिनट हम इसे कवर करके पकाएंगे ताकि हमारा जो चिकन है वो अच्छे से टेंडर हो जाए। तब तक हमने जो भी एक्स्ट्रा स्पाइसेस लिए थे, उन्हें हमने ग्राइंड करना है, जिसमें नारियल था, खसखस थी और काजू थी। तो इसका पेस्ट तैयार करना है। अच्छा दस मिनट इसे कवर करने के बीच बीच में आपने इसे स्टर करना है, वरना नीचे से जल सकता है। तो दस मिनट के बाद लिड को हमने हटाने के हटा दिया था। उसके बाद हमने इसमें जो पेस्ट तैयार करके रखा था उसे ऐड कर देना है और फिर हमने इसे एक दो दफ़ा अच्छे से मिक्स करना है। अभी इसकी कंसिस्टेंसी इस स्टेज पर है तो आपने इसे फिर से कवर करना है और फिर से इसे पकाना है। इसकी कंसिस्टेंसी का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है कि जब ठीक हो जाए तभी हमारा जो korma है वो अच्छे तरीके से कुक होगा। तो यहाँ पर दस मिनट हो गए थे, हमने कवर को हटा दिया था। इसके बाद हमने जो है गरम मसाला पाउडर और काली मिर्च का पाउडर ऐड किया। हाफ हाफ टी स्पून दोनों पाउडर हमने ऐड करना है। और अभी भी कंसिस्टेंसी काफ़ी जो है वो लिक्विडी सी है तो हमें थोड़ा इसे फुल फ्लेम पर थिक करना है। तो यहाँ पर कंसिस्टेंसी परफेक्ट हो गई थी, हरा धनिया गार्निशिंग के लिए डाल दिया था। इसके बाद गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया। तो यहाँ पर हमारा जो chicken korma है वो बनकर तैयार है। काफ़ी आसान रेसिपी है और बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक।